Hello students, how are you all? कैसे हो आप सब लोग? आई होप कि आप मस्त होंगे और घर पर ही स्वस्थ होंगे। अ, जैसे कि आप लोग जान रहे हो, हम लोग ने चैप्टर नंबर टू को शुरू किया और कल के लेक्चर में हम लोग ने तकरीबन एनर्जी वाले जितने भी डेरिवेशंस थे उनको हम लोग ने कंप्लीट कर लिया। अब आज हमें आगे बढ़ना है और उसके सबसे पहले हम लोग जो भी न्यूमेरिकल्स है उसको पहले करेंगे और फिर हम लोग बाद में आ, कुछ नई थियरी पे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए तो सब लोग यहाँ पर ध्यान देना, फोकस रहना, ठीक है। आ, स्कूल के और सब लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं, आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, एडिट कर रहे हैं और आपको रेगुलरली सेंड कर रहे हैं, तो फिर आपका भी तो कर्तव्य है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मेहनत करें, पढ़ाई करें ठीक से, है ना। तो सही ढंग से पढ़ाई कीजिए। रोज़ आपको तीन वीडियो मिलते हैं, chemistry, फिजिक्स का और एक मैथ्स बायो का एक, तो तीन ही वीडियो तो आपको पढ़ना होता है और वीडियो 25 से 30 मिनट के ही होते हैं। तो फिर आप रेगुलरली पढ़ाई करो और होमवर्क यानी कि नोट्स बनाते रहो, ठीक है। तो आपको फिर क्या होगा, at the end of the day, यानी कि लॉकडाउन जैसे ही ओपन होगा, जब स्कूल्स वगैरह ओपन हो जाएगी, तब आपके पास जितने भी चैप्टर यहाँ पर खत्म हुए होंगे उसकी प्रॉपर नोट्स होगी, उसको पढ़ोगे तो आप टिक कर पाओगे भाई कहाँ पर क्या क्वेरी है, आकर पूछ पाओगे, ओके। तो ये सारी चीजों का ध्यान रखना। चलिए तो फिर हम पहले लिखते हैं कि भाई हमने प्रीवियस लेक्चर में क्या-क्या डिराइव किया था, <clears throat> ठीक है। बेसिकली हम लोग यहाँ पर टोटल एनर्जी का फॉर्मूला लिखते हैं, that is minus three thirteen point six into Z square upon N square electron volt. ये हमारे पास उसका फॉर्मूला है, दैट इज टोटल एनर्जी का फॉर्मूला है, ठीक है। जरा ध्यान देना। अब आगे पढ़ाई करते हैं। अब इसमें से हम एक न्यूमेरिकल लेते हैं ताकि आप सबको समझ में आए न्यूमेरिकल क्या है, उस पर जरा ध्यान देना। तो total energy, total energy of electron in nth shell, in nth shell of H atom, ठीक है, ये हमें फाइंड करना है। चलिए total energy in the nth shell of the H atom वो हमें फाइंड करना है। बेसिकली अगर हमें बोला है कि भाई टोटल एनर्जी, तो उसका फॉर्मूला क्या है, minus thirteen point six into Z square upon N square EV. लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन के लिए स्पेसिफाइड है, तो हाइड्रोजन के लिए जेड की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। तो टोटल एनर्जी क्या आएगा, total energy is equal to minus thirteen point six into Z square, यानी कि क्या आएगा, अब हाइड्रोजन वन है तो यहाँ पर ये वन स्क्वायर आएगा upon N square electron volt, यानी कि फाइनल फॉर्मूला आएगा minus thirteen point six that will be upon N square EV, ठीक है। ये हमारे लिए टोटल एनर्जी का फॉर्मूला बन जाएगा, ओके।
ये हमारे लिए टोटल एनर्जी का फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है बच्चों। This will be the formula for the total energy. अब अगर आपको ऐसा स्पेसिफाई किया है कि भाई पहला शेल है या फिर दूसरा शेल है या फिर तीसरा शेल, ऐसा स्पेसिफाई किया है तो आप एन की वैल्यू रिप्लेस करते जाओ। लाइक मान लो कि भाई हमें बोला है कि भाई ये एन इक्वल टू वन के लिए एनर्जी फाइंड करो, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वन की वैल्यू को रिप्लेस करेंगे, तो क्या आएगा, total energy is equal to minus thirteen point six N square यानी कि वन स्क्वायर, ठीक है क्या नहीं, <clears throat> इलेक्ट्रॉन वोल्ट यानी कि minus thirteen point six electron volt आ जाएगा, ये आंसर आएगा, ठीक है। मान लो कि भाई आपको बोल दिया है कि भाई एन इक्वल टू टू लेना है, तो अब यहाँ पर एन की जगह पर क्या लिखोगे, टू, इसका स्क्वायर करोगे, टू स्क्वायर, ठीक है। तो क्या आएगा, total energy is equal to minus thirteen point six upon, अब या क्या आएगा, टू स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि total energy will be minus thirteen point six by four electron volt आएगा। अब माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स यानी कि माइनस थ्री पॉइंट फोर आएगा वोल्ट, ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। फिर उसके बाद मान लो कि भाई एन इक्वल टू थ्री आया तो क्या करोगे, total energy is equal to minus thirteen point six electron volt divide by three square, three square यानी कि नाइन आएगा ना, तो total energy is equal to minus thirteen point six upon nine. अब इसका वैल्यू क्या आएगा, तो इसका वैल्यू होगा minus one point fifty one electron volt. एक और करते हैं, total energy is equal to, मान लो कि भाई एन इक्वल टू फोर दिया है, क्या दिया है, एन इक्वल टू फोर, क्या करोगे, total energy is equal to minus thirteen point six upon four square यानी कि आएगा sixteen, minus thirteen point six by sixteen, तो आंसर आ जाएगा that is minus zero point eighty five electron volt, ये आंसर आएगा, ठीक है, minus zero point eighty five electron volt ये आंसर आएगा। Is it okay? अब देखो ये जो एनर्जीज हमने फाइंड किया है बेसिकली किसके लिए है, हाइड्रोजन के एटम के लिए है, और हाइड्रोजन के एटम के अंदर जो हमारे पास अलग अलग शेल में इलेक्ट्रॉन अगर गया तो उस कंडीशन में मैं डायग्राम बना के दिखाता हूँ। मान लो कि भाई ये हाइड्रोजन का एटम का न्यूक्लियस है, ठीक है, तो उसमें ये उसका पहला शेल आएगा, सेकंड शेल आएगा, then there will be the third shell, फिर फोर्थ शेल, ऐसे चार शेल्स आएँगे। हमने यहाँ पर ऑलरेडी क्या किया है, चार शेल्स के लिए एनर्जी फाइंड की है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखना, लाइक हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर ये पहला शेल है, तो पहले शेल के लिए एनर्जी कितनी मिली हमें, तो ये रहा minus thirteen point six electron volt जितनी एनर्जी जब हम देंगे तब इलेक्ट्रॉन उससे बाहर निकल जाएगा। यानी कि जब आप थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट जितनी एनर्जी उस एटम के उस इलेक्ट्रॉन के ऊपर दोगे तो वो इलेक्ट्रॉन जंप करके सीधा एटम से बाहर चला जाएगा, ठीक है, समझेंगे नहीं?
समझते रहना, ठीक है ना। अब ये क्या है मिनिमम, <clears throat> अब यहाँ पर सेकेंड अगर शेल है तो सेकेंड की शेल के लिए कितनी एनर्जी आई है, तो that is minus three point four electron volt. Third shell के लिए क्या आई है, minus one point fifty one electron volt. And fourth shell के लिए क्या आई, minus zero point eighty five electron volt. ये एनर्जी आई है, ठीक है। अब अगर आप ध्यान से थोड़ा फोकस करोगे, नोटिस करोगे, तो आप जैसे जैसे बाहर की डायरेक्शन पे जा रहे हो तो क्या हो रहा है, एनर्जी तो इंक्रीज हो रहा है ना, ठीक है कि नहीं। आप जैसे जैसे बाहर जा रहे हो तो एनर्जी क्या हो रहा है, एनर्जी is increasing. क्या हो रहा है, एनर्जी बाहर जाने पर यहाँ पर इंक्रीज हो रही है। ऐसे करते करते एन कितने हो सकते हैं, तो हम लोग ने ऑलरेडी पढ़ा है कि एन यानी कि सब शेल्स मतलब कि शेल्स जो है यानी कि स्टेशनरी स्टेट, वो कितने हो सकते हैं, इनफाइनाइट जितने होते हैं। कितने होते हैं, इनफाइनाइट जितने होते हैं, ठीक है, क्लियर है कि नहीं। अब देखो टोटल एनर्जी, अब यहाँ पर क्या है, it equal to zero, electron is free from the. अब देखो जब भी ये माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स है, आपने प्लस थर्टीन पॉइंट सिक्स एनर्जी दी तो उसका टोटल एनर्जी कितना बन जाएगा, जीरो। तो जब भी टोटल एनर्जी जीरो होगा ना, तभी इलेक्ट्रॉन एटम से फ्री हो पाएगा, समझे क्या नहीं आप। मान लो आपको ये चौथे शेल में जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व हो रहा है उसको आपको कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी उसको फ्री करने के लिए एटम से, तो आपको इसका उल्टा माइनस जीरो पॉइंट एटी फाइव है तो plus zero point eighty five energy देनी पड़ेगी। इसके लिए माइनस वन पॉइंट फिफ्टी टू है तो आपको plus one point fifty one energy देनी पड़ेगी, तब वो क्या होगा, वो एटम से फ्री हो जाएगा इलेक्ट्रॉन। यानी कि आपको करना क्या पड़ेगा, तो आपको जो है वो टोटल एनर्जी जो है टीई, वो जब जीरो होगा ना, वो कंडीशन आपको लानी पड़ेगी, ठीक है। ऐसी कंडीशन में electron is free from, is free from nucleus, वो न्यूक्लियस से यानी कि पूरे एटम से फ्री हो जाएगा। बेसिकली न्यूक्लियस से फ्री होना यानी कि अब यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं ना, वो इलेक्ट्रॉन क्यों घूम पा रहे हैं, यानी कि एटम के अंदर है क्यों, क्योंकि सेंटर में प्रोटॉन है जो उसको पकड़ के रख रहा है, उसका अट्रैक्टिव फोर्स है, समझे कि नहीं, उसका यहाँ पर क्या अट्रैक्टिव फोर्स है ना। अब यहाँ पर जब इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएगा तब क्या होगा, तो उसको हम लोग बोलते हैं आयोनाइजेशन एज अकर्ड, ठीक है। मान लो कि भाई इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, आयोनाइजेशन हैज अकर्ड, ये हम बोलते हैं, यानी कि वहां पर आयोनाइजेशन हुआ है। बेसिकली आपको ये तो पता ही होगा कि भाई जब भी कोई भी एटम के अंदर से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है या फिर एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन आता है तो उसको हम लोग आयोनाइज बोलते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जीरो हुआ यानी कि इसका आयोनाइजेशन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये मेन पांच पॉस्टुलेट्स खत्म हुए हैं। अब आखिरी वाला और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉस्टुलेट है जो हमें पढ़ना है, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ पहले सबसे पहले मैं आप इसका रिवीजन करवा दूँ, फिर आप शांति से मैं एक मिनट दूंगा, आप इसको रीड कर लो, समझ लो बराबर, फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और फिर आप बाद में लिख लेना, ठीक है। लाइक हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, देखो प्रीवियस लेक्चर की अगर हम लोग बात करें तो हम लोग ने टोटल एनर्जी का फॉर्मूला डिराइव किया था and that was equal to minus thirteen point six into Z square upon N square electron volt.
ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि अगर हमारे पास हाइड्रोजन एटम है तो वो हाइड्रोजन एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है एन शेल में, उसकी एनर्जी कितनी होगी? इलेक्ट्रॉन कहाँ पर है? तो एंथ शेल में, तो उसकी एनर्जी क्या होगी? तो यहाँ पर जेड स्क्वायर है ना, तो हाइड्रोजन के लिए जेड की वैल्यू क्या बनती है? तो वो वन रहती है, ठीक है। तो ये वाली फॉर्मूला में, ये जो फॉर्मूला है उसमें जेड की वैल्यू हमने रख दी वन स्क्वायर, वन रख दी तो वन स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब क्या होगा, जरा ध्यान से देखते रहना आप लोग, पे अटेंशन here students. अब क्या होगा, तो अब ये हमने डिराइव करते करते हमें ये फॉर्मूला मिल गया है। अब मान लो कि भाई एन इक्वल टू वन हो, तो हम क्या करेंगे, फॉर्मूला में यहाँ पर वन की वैल्यू रखेंगे, एन की जगह पर वन, टू हो, थ्री हो, फोर हो। हमने क्या नोटिस किया, हम जैसे जैसे बाहर जा रहे हैं तो वहाँ पर क्या हो रहा है, एनर्जी बढ़ रहा है। देखो ये अंदर है तो उतना ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी है, समझे कि नहीं, उतना ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी है, बाहर आने पर वो पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, यानी कि एनर्जी उतनी ज़्यादा हुई है। लेकिन अगर आपको अंदर का इलेक्ट्रॉन निकलना पड़ेगा तो आपको हाई एनर्जी देनी पड़ेगी, ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, तभी वो निकल पाएगा। क्यों? क्योंकि माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स है, तब आप कितनी एनर्जी दोगे तो बाहर निकलेगा, तो प्लस थर्टीन पॉइंट सिक्स इतनी एनर्जी देनी पड़ेगी तभी वो बाहर निकल पाएगा ना, ठीक है। यानी कि अंदर के इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम है, बट उसको उतनी ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ती है बाहर निकालने के लिए, क्योंकि वो न्यूक्लियस से बहुत नज़दीक है, तो अट्रैक्शन उसका हाई होगा, ठीक है कि नहीं। और धीरे धीरे हम बाहर की तरफ जा रहे हैं तो न्यूक्लियस से अट्रैक्शन कम होगा ना, तो थोड़ी सी एनर्जी देने पर भी यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल जाएँगे। क्लियर है? बस ये सिंपल सा फंडा है। अब एक बार आप इसको रीड कर लो, ठीक है, फिर उसका स्क्रीनशॉट ले लो। मैं वन मिनट का टाइम दे रहा हूँ, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ओके, आज मुझे पॉस्टुलेट्स खत्म करवाना है कुछ भी करके, आराम से रीड कर लो, ठीक है। फिर मैं आपको आगे पढ़ाता हूँ। मैं टाइम दे रहा हूँ, एक थर्टी सेकेंड्स का और टाइम दे रहा हूँ ताकि फिर आपको क्लियर हो जाए, ठीक है।
ओके, चलो आई होप कि सब लोग ने रीड तो कर ही लिया होगा। हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हमने क्या किया, तो हम लोग ने कंप्लीट किया है, that is we have completed the, the fifth postulate. अब जो आखिरी वाला पॉस्टुलेट है that is postulate number 6, वो हम कंप्लीट करते हैं। आज हमें पॉस्टुलेट से खत्म करना है, ठीक है ना। जो आखिरी वाला, जो लास्ट पॉस्टुलेट है ना, that we are going to complete now here. Okay, ध्यान देना है ना, पॉस्टुलेट जो लास्ट वाला पॉस्टुलेट है उस पर हम जाते हैं, द लास्ट वन पॉस्टुलेट। बस फिर हम ये टॉपिक को खत्म कर देंगे। जो आज का वीडियो है उसमें हम लोग को पॉस्टुलेट कंप्लीट करना ही है। ओके, चलिए अब देखो जो सिक्स पॉस्टुलेट है वो क्या बता रहे हैं। तो सिक्स पॉस्टुलेट है that is electron can accept energy and can lose energy. अब इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, वो एनर्जी को गेन भी कर सकता है, accept energy and lose energy, वो दोनों चीज कर सकता है, यानी कि गेन भी कर सकता है, डोनेट भी कर सकता है एनर्जी को, ठीक है। अब अगर मान लो इलेक्ट्रॉन एनर्जी को गेन कर रहा है तो वो हायर एनर्जी लेवल पे जाएगा, और अगर इलेक्ट्रॉन एनर्जी को लूज कर रहा है तो वो लोअर एनर्जी में जाएगा, ठीक है। If an electron accepts energy it jumps to higher energy level. अब वो कहाँ जाएगा, हायर एनर्जी लेवल पे जाएगा। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्साइटेशन बोलते हैं। मैं जरा इंक पढ़ लूँ इसमें। यस, उसको क्या बोलते हैं, एक्साइटेशन बोलते हैं। एनर्जी हाई एनर्जी में हो गया ना, it is called to be excitation. Okay, जरा ध्यान देना। अब उसने क्या किया है, एनर्जी को गेन किया है, और एनर्जी को गेन करने पर क्या होता है, वो एक्साइट होता है। याद रखना, इलेक्ट्रॉन हायर में गया यानी कि एक्साइट हुआ, बट एक्साइट से वापस वो क्या होगा, ग्राउंड स्टेट में तो आएगा ही आएगा, बट ग्राउंड स्टेट में आने के लिए उसको, उसने जितनी एनर्जी को गेन किया होता है उतनी ही एनर्जी को उसको लूज करना ज़रूरी होता है, तभी वो वही लेवल में आएगा जहाँ पर वो ऑलरेडी था ग्राउंड स्टेट में, ठीक है। ध्यान देते रहना है ना, बी अटेंटिव, क्योंकि टॉपिक मस्त इंटरेस्टिंग है। ये टॉपिक जो है, ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। देखो नाइन्थ में आपने जब पढ़ा था तब भी इतनी ज़्यादा चीज़ें डिटेल में नहीं पढ़ी थी आपने, नाइन्थ में नाइन्थ के लेवल के मुताबिक था, that is why. यहाँ पर क्या हो रहा है, एक्साइटेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब देखो मैं समझाता हूँ आपको कैसे, जैसे कि मान लो कि भाई इसने ई वन में है, उसने एच न्यू जितनी एनर्जी को गेन किया तो कहाँ जाएगा, ई टू में जाएगा, बराबर, वो एक्साइटेड हुआ है यहाँ पर। अब मान लो कि भाई if an electron क्या किया है, लूजेस एनर्जी, It resides back, resides back to lower energy, to lower energy level, ठीक है। इसको बोलते हैं डी एक्साइटेशन। क्या बोलेंगे? D, de excitation of electron. Electron का डी एक्साइटेशन हुआ है, ठीक है। समझने के लिए मान लो कि भाई हमने, अ, एटम लिया है, ये इधर लिखते हैं एटम को, ये न्यूक्लियस है, ये एक शेल, दो शेल, तीन शेल और ये चार शेल, चार शेल्स है, ठीक है। जैसे मैंने आपको आगे समझाया ना, पहले का कितना एनर्जी होगा, एक दो तीन चार हो गया, हाँ, तो ये third, minus thirteen point six electron volt होगा। सेकंड का कितना होगा, that is minus three point four electron volt. Third का कितना होगा, that will be minus one point five one electron volt. And fourth का कितना होगा, minus zero point eighty five electron volt, ठीक है। ऐसे चार लेवल्स होंगे। अब देखो जिसको जितनी भी एनर्जी मिलेगी, अब मान लो आप इसके अंदर क्या कर रहे हो, तो इसके अंदर नाइन वोल्ट जितनी एनर्जी दे रहे हो, या फिर मान लो टेन पॉइंट टू। अब आपने ये इलेक्ट्रॉन को कितनी एनर्जी दी, minus thirteen point six electron volt है। अब आपने मान लो कि भाई टेन पॉइंट टू जितनी एनर्जी दी है, टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट जितनी एनर्जी दी है, तो कितना आएगा, minus three point four electron volt जितनी एनर्जी रहेगी, यानी कि वो जंप करके कहाँ आ जाएगा, इधर आ जाएगा। समझे कि नहीं, क्लियर हुआ कि नहीं? यानी कि इसका थर्टीन पॉइंट सिक्स एनर्जी तो था माइनस में, आपने टेन पॉइंट टू एनर्जी अप्लाई किया, उसको दिया, ठीक है, तो वो जंप करके ये वाले ऑर्बिटल में आ गया। समझ में आया कि नहीं? यानी कि इसको इलेक्ट्रॉन जंप बोलते हैं। क्लियर है? एन इलेक्ट्रॉन गेन और lose only those energy which are equal to the difference in the two energy level. समझ में आया कि नहीं? दो एनर्जी लेवल के बराबर का उतना ही करेगा। अब मान लो आपने फाइव किलो जूल दे दी, तो वो तो ना ही इस, इस वैल्यू के बराबर है, ना ही इस वैल्यू के बराबर है, ना ही इस वैल्यू के बराबर है। तो इसका मतलब ये थोड़ी कि आप कहीं पर बीच में आएगा, नहीं, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। इलेक्ट्रॉन कभी ये शेल्स के बीच में जो स्पेस है वहां पर आ ही नहीं सकता, वो एग्जैक्ट एनर्जी लेकर ही आएगा। यानी कि दो, दो, कोई भी दो, कोई भी दो शेल के एनर्जी का जो डिफरेंस है उतनी ही एनर्जी को वो क्या करेगा, गेन करेगा, ठीक है, या फिर वो लूज करेगा, बट वो उसके आसपास की वैल्यू को गेन या लूज नहीं करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कभी भी यहाँ पर बीच में नहीं आ सकता। हमने आगे ही पढ़ा कि भाई इलेक्ट्रॉन जो होता है वो स्पेसिफिक पाथ के ऊपर रिवॉल्व होता है, वो कभी आगे पीछे नहीं हो पाएगा, तो ये चीज उसके अंदर पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। तो मैं यहाँ पर इसका पॉइंट यहाँ पर ही लिखता हूँ इस साइड में कि एन इलेक्ट्रॉन गेन्स और loses only those energy which are equal to difference in two energy levels कितना रहेगा? यस, अब देखो कैसे होगा, तो E one plus delta E equal to E two आएगा, same way E one plus delta E equal to E three आएगा। क्लियर है इतना? समझ में आएगा नहीं? यस, तो ये चीज रहता है इनमें। अब देखो बेसिकली हम लोग ने एक डिस्क्रीट बारे में पढ़ा, डिस्क्रीट स्पेक्ट्रम बोलते हैं। तो जैसे मान लो कि भाई कोई भी हमारे पास कंटेनर है, ठीक है, और वो कंटेनर के अंदर हमने कोई भी एक गैस भरा हुआ है, we have filled some gas into it, okay, like ये वाइट लाइट हमने दे दिया, ठीक है, और अंदर गैस भरा हुआ है। अब वो गैस के मॉलिक्यूल क्या करेंगे, एनर्जी को गेन करेंगे। अब यहाँ पर मान लो कि भाई कौन सा गैस है, तो वो एच टू गैस है, ठीक है। अब क्या होगा यहाँ पर, तो वो कोई ना कोई प्रकार के ऐसे लाइंस बनाएगा, ठीक है। मान लो कि भाई उसने बनाया है एट बी आर और येलो, यानी कि ब्लू रेड और येलो बनाया। अब यहाँ पर हुआ क्या कि हमें पता है कि रेनबो के सात कलर होते हैं, तो स्पेक्ट्रम भी सात बनने चाहिए। पर यहाँ पर हमने जब हाइड्रोजन गैस पे लाइट वाइट लाइट दिया तो हमें तीन ही कलर के स्पेक्ट्रम मिले, हमें सारे कलर के स्पेक्ट्रम नहीं मिले। तो हमें सारे कलर के स्पेक्ट्रम नहीं, क्यों नहीं मिले, तो उसके बारे में बोहर के पास कोई आंसर नहीं था। यानी कि यहाँ पर क्या हुआ, बोहर का लिमिटेशन आया, यानी कि डिस्क्रीट जो स्पेक्ट्रम था उनके बारे में ज्यादा डिटेल्स नहीं थी। यहाँ पर डिस्क्रीट स्पेक्ट्रम के बारे में ज्यादा डिटेल्स उनके पास थी नहीं। बेसिकली यहाँ पर लाइंस बनते हैं, तो इसको हम लोग लाइन स्पेक्ट्रम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, they are also called to be as a line spectrum. क्या बोलेंगे हम उसको, लाइन स्पेक्ट्रम भी बोल सकते हैं। We can also called it as a line spectrum, ठीक है। अब ये जो स्पेक्ट्रम के बारे में है ये हम लोग आगे बढ़ेंगे, आगे वाले टॉपिक में पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ेंगे। समझ में आया? बेसिकली यहाँ पर हमें ये क्वेश्चन हो रहा है कि भाई अगर मान लो कोई भी कंटेनर के अंदर हमने गैस भर दिया, तो गैस के ऊपर जब हमने व्हाइट लाइट दिया तब हमें कुछ ही कलर के स्पेक्ट्रम मिले, हमें सारे कलर के स्पेक्ट्रम क्यों नहीं मिले, तो उसका आंसर हम आगे देखेंगे, बराबर है। और हम लोग ये थियरी का ही हेल्प लेंगे, ओके, और हमें थोड़ा सा पता चलेगा कि भाई ऐसा क्यों हुआ, यानी कि डिस्क्रीट क्यों हुआ है। वैसे ये बोहर्स में हमें बहुत सारी चीज़ें भी आगे पढ़नी है, ठीक है। पहले आप एक काम करिए, इसको एक बार शांति से समझ लीजिए। मैं वन मिनट का टाइम दे रहा हूँ, I am giving you one minute time, और एक बार शांति से समझ लो, रीड कर लो, ओके, रीड इट वंस।
चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। Will complete the topic now. Okay, basically ये भी तो क्वेश्चन हमें होगा कि नहीं थियरी पे से। अब ये बोर पूरी तरह से समझा पाए या नहीं समझा पाए वो हम आगे देखेंगे, बराबर है। बेसिकली उन्होंने भी यहाँ पर समझाने की कोशिश तो की, पर क्या हो रहा है वो हम देखेंगे। ऐसे डिस्क्रीट क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों आया, वो सब हम आगे आने वाले टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने बहुत सारी फॉर्मूलाज पढ़ी है अभी तक, उन सारी फॉर्मूलाज की प्रॉपरली लिस्ट बनाओ, एक अच्छे कलरिंग कलरफुल पेपर में लिखो या फिर कलरफुल पेन से लिख दो एक पेज के ऊपर, और आप जहाँ पढ़ाई करते हो उसके सामने या फिर जहाँ पर, जहाँ पर आपका रूम है वहाँ पर लगा दो उस पेपर को, ताकि आपको जब भी रिवाइज करना हो तो आप रिवाइज कर पाओ। ओके, तो यहाँ पर हमारा एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक खत्म होता है। अभी इसमें बेसिकली एक यहाँ पर सारे जितने भी हमारे पास पॉस्टुलेट्स थे वो ख़त्म हो गए, बट यहाँ पर ये जो एटॉमिक स्पेक्ट्रा के बारे में जो हमें पढ़ना है उसको हम लोग सस्पेंस रखते हैं और पढ़ेंगे अगले लेक्चर में। टिल then बच्चों, good bye and take care and stay connected and keep working hard. Okay.